दोस्तों, मेरा नाम नबी बख्श है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल NB Learning। आज BOILER ENGINEERING के मैथ के एक टॉपिक के साथ मैं हाजिर हूँ। हमने डायामीटर मालूम करना है रिवेट्स का। तो हमारा सवाल है कि एक BOILER है जिसके जॉइंट्स के ऊपर जो है तीस हज़ार के जी का लोड लग रहा है और हमने जो है रिवेट्स का डायामीटर मालूम करना है। उसके अलावा हमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है, टेंसाइल स्ट्रेंथ दी हुई है और नंबर ऑफ़ रिवेट्स दिए हुए हैं, यानी कि कितने रिवेट्स लगे हुए हैं टोटल। सबसे पहले हम सेफ टेंसाइल स्ट्रेंथ का फार्मूला देख लेते हैं। सेफ टेंसाइल स्ट्रेंथ बराबर होती है tensile strength dividing by factor of safety. तो टेंसाइल स्ट्रेंथ भी उसने हमें दी हुई है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी भी दिया हुआ है, हम दोनों को डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगी एस टी एस, यानी कि सेफ टेंसाइल स्ट्रेंथ। दोस्तों मैं बताता चलूँ कि जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो किसी भी मटेरियल को आप कितना स्ट्रेच कर सकते हैं, किसी भी मटेरियल के ऊपर आप कितना लोड डाल सकते हैं। लोड दो किस्म के होते हैं, टेंसाइल और कंप्रेसिव। अगर किसी चीज़ को दबा दिया जाए तो वो कंप्रेसिव हो जाती है और अगर किसी चीज़ को खींचा जाए तो वो टेंसाइल होती है। तो जो टेंसाइल लोड होता है उसके बारे में ये हमारा फार्मूला है। तो हम क्या करते हैं कि किसी भी मटेरियल को पहले टेस्ट करते हैं कि उसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो कितनी है, फिर उसके ऊपर हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगाते हैं। फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगाने का मतलब ये है कि हम बहुत ज़्यादा मार्जिन रखते हैं ताकि जितनी मटेरियल की स्ट्रेंथ हो उससे उससे कम लोड उसके ऊपर जो है वो डाला जाए। तो हम इसकी सेफ टेंसाइल स्ट्रेंथ हमने निकाल ली है। उसके बाद दूसरे नंबर पे हमने रिवेट्स का जो है एरिया मालूम करना है, यानी कि कितने एरिया में रिवेट्स लगी हुई हैं। तो रिवेट्स का टोटल एरिया मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, जो टोटल लोड उसने हमें दी दिया हुआ है तीस हज़ार के जी का, उसको हम डिवाइड कर देंगे S T S safe tensile strength पे जो हमने अभी कैलकुलेट की है। तो हमारे पास आंसर आ जाएगा forty three point one six five centimetre square, यानी कि forty three point one six five total area है जितनी भी रिवेट्स उसके अंदर लगी हुई हैं। उसके अलावा अब अब अगर हम एक रिवेट का एरिया मालूम करें, क्योंकि हमें पता है कि साठ रिवेट्स लगी हुई हैं, तो हम जो एरिया हमारे पास आया है वो साठ रिवेट्स का है, इसको हम साठ पे डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास एक रिवेट का एरिया आ जाएगा। उसके बाद क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जो रिवेट्स होती हैं वो सिलेंड्रिकल शेप में होती हैं और सिलेंड्रिकल अगर कोई भी चीज़ होती है तो उसका एरिया मालूम करने का फार्मूला होता है pi by four D square. तो मैं रिवेट के एरिया की जगह पे pi by four D square लिखूंगा और जो हमने निकाला है area zero point seven one one nine एक रिवेट्स का। तो यहाँ से हमारा जो मेन आंसर आने वाला है, जो कि हमने डायामीटर मालूम करना है एक रिवेट का, तो हम इस फार्मूले से डायामीटर को अलग कर लेते हैं और डी की वैल्यू जो है हमारे पास आ जाती है zero point nine five C M. ठीक है, तो ये सारी कैलकुलेशन बहुत इजी है।
दोस्तों मैं ओवरव्यू लेता देता चलूँ। सबसे पहले हमने क्या किया है, एस टी एस मालूम की, सेफ टेंसाइल स्ट्रेंथ मालूम की। उसके अलावा हमने रिवेट्स का जितना भी टोटल एरिया था वो मालूम किया, फिर उसको डिवाइड करके हमने एक रिवेट का एरिया मालूम किया और रिवेट के एरिया के फार्मूले के साथ इसको हमने रिलेट करते हुए इसका डायामीटर निकाल लिया है। लास्ट में हमने देखें कि pi by four D square है, तो हमने उस फार्मूले को मैनिपुलेट करके डी स्क्वायर अलग किया है और एंड पे जो आंसर आया है उसका उसका अंडर रूट ले लिया है, तो हमारे पास जो आंसर आया ज़ीरो पॉइंट नाइन सी एम। तो दोस्तों ये था आज के टॉपिक, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ नए टॉपिक में।